के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
हाँ उनके यहाँ एक कमरा।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने YouTube channel money Masti पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। जी हाँ दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने क्वार्टर थ्री के अपने रिजल्ट घोषित कर दिए हैं। कैसे रहे रिजल्ट, इसका स्टॉक प्राइस ने रिएक्शन दे दिया है दोस्तों। साथ ही साथ हम इस वीडियो में बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स की, अब कैसे हैं फंडामेंटल्स, साथ ही टेक्निकल्स पैरामीटर्स की भी चर्चा करेंगे। इसके अलावा हम चार्ट की भी एनालिसिस करेंगे। चार्ट पर शॉर्ट टर्म टारगेट और stop loss, resistance, support resistance की हम चर्चा करेंगे दोस्तों। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट फाइनेंस की वीडियोस सबसे पहले आपको मिले दोस्तों। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, वीडियो की शुरुआत हमेशा की तरह स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के कारोबार से करते हैं। आपके सामने तीन सौ संतानवे, तीन सौ संतावन रुपये की क्लोजिंग प्राइस दिख रही है, छः प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की गई है दोस्तों। प्रीवियस क्लोज की बात करें तीन सौ पैंतीस रुपये का, ओपन की बात करें तीन सौ चौंतीस रुपये का, हाई की बात करें तीन सौ अंठावन रुपये का, साथ में लो की बात करें तीन सौ इकतीस रुपये का लो है दोस्तों। अगर जो मैं आंकड़ा हमेशा दिखाता रहता हूं दोस्तों, हाई के नियर अबाउट क्लोजिंग प्राइस हमेशा स्टॉक प्राइस के लिए पॉजिटिव होती है दोस्तों। अगर हम डिलीवरी का आंकड़ा आपके सामने रखें तो डिलीवरी का आंकड़ा अब आपके सामने है दोस्तों। चौदह करोड़ शेयरों की क्वांटिटी ट्रेड हुई है दोस्तों, दो करोड़ डिलीवरी में उठाए गए हैं, अट्ठारह प्रतिशत का यह आंकड़ा है दोस्तों। काफ़ी शानदार बैंकिंग सेक्टर के लिए तो दोस्तों काफ़ी शानदार डिलीवरी मानी जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों अगर ये कारोबार हुआ है तो हम प्रीवियस के इनसाइडर ट्रेडिंग्स और इन्वेस्टिंग्स की सबसे पहले आंकड़े देख लेते हैं। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं उस इंसान की जिन्होंने आज की डेट में ट्रेडिंग की है या इन्वेस्टिंग की है दोस्तों। तो मैं उनका नाम नहीं लूँगा दोस्तों। चार फरवरी की डेट में मैं बताता हूं दोस्तों, तीन सौ पैंतीस रुपये पर ख़रीदारी हुई है। ये करीबन क्वांटिटी में छः लाख उनहत्तर हज़ार आठ सौ पाँच की ख़रीदारी हुई दोस्तों। तो ये था दोस्तों इनसाइडर ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग का आंकड़ा जो आज के डेट में हुआ है, जो आपको ज़रूर जानना चाहिए दोस्तों। इसके अलावा हम डिलीवरी की परसेंटेज और डिलीवरी का वॉल्यूम चेक करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब आपके सामने डिलीवरी का आंकड़ा है जिसमें आप नीले कलर की लाइंस को delivery plus NSE plus BSE का डिलीवरी वॉल्यूम मानो। इसके अलावा एनएससी प्लस बीएसई के डिलीवरी वॉल्यूम परसेंटेज को गुलाबी रंग से व्यक्त किया गया है दोस्तों। अगर मैं बात करूँ, ये आंकड़ा है तेईस दिसंबर से अब तक का, जिसमें वॉल्यूम की परसेंटेज आप काफ़ी अच्छी देख रहे हो लगातार पूरे दिसंबर भर। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों, सात जनवरी से मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, सात जनवरी से पंद्रह जनवरी तक काफ़ी अच्छी ट्रेडिंग भी हुई दोस्तों, वॉल्यूम भी अच्छे बने हैं दोस्तों, साथ ही परसेंटेज ऑफ डिलीवरी वॉल्यूम भी काफ़ी बेहतर दिखाई देती है दोस्तों। दोस्तों अभी की तुरंत की अगर हम बात कर लें, आपके सामने मैं इस वीक का अगर आंकड़ा रखता हूं दोस्तों तो काफ़ी बेहतरीन ट्रेडिंग दिखाई देती है, जिसमें आप देख सकते हो पिछले तीन दिनों में एक फरवरी से लेकर चार फरवरी तक काफ़ी अच्छी माल को डिलीवरी में उठाया गया है, साथ ही अच्छे वॉल्यूम्स बनते हुए दिखाई दे रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये था डिलीवरी का आंकड़ा। अब हम सीधे चलते हैं टेक्निकल्स की तरफ। जी हाँ दोस्तों, टेक्निकल में आगे बढ़ने से पहले हम शेयर होल्डिंग का आंकड़ा भी देख लेते हैं। आपके सामने शेयर होल्डिंग का आंकड़ा है, प्रमोटर्स की हिस्सेदारी सबसे ज़्यादा है दोस्तों, संतावन दशमलव छः प्रतिशत। अगर मैं पब्लिक की बात करूं दोस्तों, सात दशमलव पाँच प्रतिशत पब्लिक के पास है दोस्तों। अगर अदर इंस्टीट्यूशंस की बात करूं, बारह दशमलव चार का है दोस्तों। Mutual fund की बात करूं दोस्तों, नौ दशमलव आठ का है। इसके अलावा एफ आई की भी बात करूं तो Mutual fund की बारह दशमलव सात है दोस्तों। साथ में साथ अगर मैं बात करूं एफ आई की तो नौ दशमलव आठ है दोस्तों। ये किस तरह से आंकड़ा रहा दोस्तों, अगर मैं इसकी चर्चा करूं तो हिस्टोरिकल पैरामीटर आपके सामने है दोस्तों। दिसंबर 2018 से कंटिन्यूअस प्रमोटर्स की हिस्सेदारी कोई चेंज नहीं हुआ है दोस्तों। अगर मैं एफ Mutual फंड्स की बात कर लूँ दोस्तों तो आपके सामने दिसंबर 2018 में तेरह दशमलव दो प्रतिशत का रहा था दोस्तों, जबकि यह दिसंबर 2019 में तेरह दशमलव आठ प्रतिशत का हो गया था दोस्तों। अगर दिसंबर 2020 की बात करें यह बारह दशमलव सात प्रतिशत हो गया दोस्तों। Mutual fund ने अपनी हिस्सेदारी को घट घटाया है दोस्तों। अगर मैं एफ की बात करूँ तो एफ ने नौ दशमलव चार का 2018 में आप आंकड़ा देख रहे हो, जबकि दिसंबर 2019 में ग्यारह प्रतिशत हो गया था दोस्तों, जंप देखने को मिला था। लेकिन इन्होंने दिसंबर 2020 में सात दशमलव आठ से अपनी इंक्रीजमेंट की है दोस्तों। तो एफ ने Mutual fund की होल्डिंग्स को ख़रीदा है दोस्तों। अगर हम बात करें अब टेक्निकल्स की, जी हाँ दोस्तों, टेक्निकल्स की अगर हम बात करें तो रिटर्न एनालिसिस सबसे पहले आपके सामने है वन वीक का। अगर हम बात करें 25 प्रतिशत की जंप देखने को मिल रही है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तीन सौ अंठावन का हाई, दो सौ उन्यासी का लो दोस्तों। एक मंथ का पैरामीटर हम देखें दोस्तों, आपके सामने 26 प्रतिशत की तेजी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के शेयर प्राइस में, तीन सौ अंठावन का हाई, दो सौ उनहत्तर का लो दोस्तों। तीन मंथ का अगर हम आंकड़ा देखें, क्या ज़बरदस्त रिटर्न दिया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने, इकहत्तर प्रतिशत का रिटर्न दिया है दोस्तों। तीन सौ अंठावन का हाई, दो सौ चौदह का लो है दोस्तों, क्या बेहतरीन रिटर्न है। छः महीने की बात करें दोस्तों, पचासी प्रतिशत की रिटर्न दी है दोस्तों, बहुत शानदार रिटर्न है। तीन सौ अंठावन का हाई था दोस्तों, एक सौ पचहत्तर का लो था दोस्तों। वन ईयर्स की बात करें आपके सामने पंद्रह प्रतिशत का जंप दिखाई दे रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तीन सौ अंठावन का हाई दोस्तों, एक सौ उनचास का लो। आपके सामने तीन तीन ईयर्स का अगर हम पैमाना देखें दोस्तों तो उन्नीस प्रतिशत का यह जंप दिखाई दे रहा है दोस्तों, तीन सौ तिहत्तर का हाई, एक सौ उनचास का लो। पाँच साल का अगर पैरामीटर देखें दोस्तों, एक सौ अट्ठारह प्रतिशत का रिटर्न पाँच साल के पैरामीटर्स पर दिखाई दे रहा है, तीन सौ तिहत्तर का हाई, एक सौ अड़तालीस का लो रहा है दोस्तों। अगर मैं बात करूँ 10 साल की तो चौंतीस दशमलव दो प्रतिशत का रिटर्न दिखाई दे रहा है दोस्तों। तीन सौ अठहत्तर पर तीन सौ तिहत्तर पर हाई रहा है, एक सौ पैंतालीस का लो रहा है दोस्तों। तो काफ़ी अव्वल दर्जे का रिटर्न दिखाई देता है दोस्तों। चलिए दोस्तों, टेक्निकल से जुड़ी हुई कुछ और बातों की चर्चा करते हैं। अगर हम पीवट लेवल की बात करें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की, तो रेजिस्टेंस तीन रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे थे दोस्तों, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ सैंतालीस, तीन सौ छप्पन, तीनों को क्रॉस करते हुए स्टॉक प्राइस हाई की तरफ बढ़ा है दोस्तों। सपोर्ट की अगर हम बात करें तीन सौ सत्ताईस, तीन सौ उन्नीस, तीन सौ तेरह की ये सपोर्ट दिखाई देती है दोस्तों। तो ये थे पीवट लेवल्स। अगर हम साथ ही साथ और भी पैरामीटर्स देखें तो जी हाँ दोस्तों, अगर एवरेज ब्रोकरेज की टारगेट्स हम देखें दोस्तों तो दो सौ तिरानवे रुपये का आता है दोस्तों जी, जो यहाँ से सत्रह प्रतिशत करंट मार्केट प्राइस से सत्रह दशमलव दो प्रतिशत का डाउन साइड है दोस्तों। निश्चित रूप से अपने सारे ब्रोकर्स के टारगेट को एबव करता हुआ स्टॉक प्राइस जा रहा है दोस्तों। अगर हम बात करें इसके फंडामेंटल की, तो फंडामेंटल की शुरुआत हम सीधे रिजल्ट के पैरामीटर से करते हैं, जहां पर आप देख सकते हो दिसंबर 2020 की तुलना हम दिसंबर 2019 से कर रहे हैं दोस्तों। क्वार्टर थ्री 2020 की तुलना क्वार्टर थ्री 2019 से कर रहे हैं दोस्तों। अगर हम इंटरेस्ट की बात करें, अगर बैंक है दोस्तों तो ब्याज की कमाई इंपॉर्टेंट होती है, छाछठ हज़ार सात सौ चौंतीस करोड़ का यह आंकड़ा आता है दोस्तों। दिसंबर 2019 में देखें सड़सठ हज़ार छः सौ इक्यावन का यह आंकड़ा आता है दोस्तों। एक दशमलव चार एक प्रतिशत की गिरावट देखी जा रही है दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस का अगर हम तुलना करें दोस्तों। साथ ही साथ हम नेट प्रॉफिट का आंकड़ा देते हैं जो पाँच हज़ार एक सौ छियानवे पर रहा दोस्तों। अगर दिसंबर 2019 में देखें पाँच हज़ार पाँच सौ तिरासी करोड़ का यह आंकड़ा रहा दोस्तों, छः दशमलव नौ तीन प्रतिशत की गिरावट देखी जा रही है दोस्तों। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं क्वार्टरली रिजल्ट की। जी हाँ दोस्तों, अब आपके सामने क्वार्टरली का आंकड़ा है जिसमें दिसंबर 2020 की तुलना हम कर रहे हैं सितंबर 2020 से। इंटरेस्ट अर्न का पैरामीटर देखें छियानवे हज़ार छाछठ हज़ार सात सौ चौंतीस करोड़ का यह आंकड़ा रहा दोस्तों। ब्याज की कमाई, जबकि ब्याज की कमाई सितंबर 2020 में छाछठ हज़ार आठ सौ चौदह करोड़ का यह रहा दोस्तों। जीरो दशमलव एक दो प्रतिशत की बढ़ोतरी देखी जा रही है दोस्तों। अगर हम नेट प्रॉफिट का आंकड़ा देखें दोस्तों पाँच हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ का रहा है दोस्तों। चार हज़ार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ का यह आंकड़ा सितंबर 2020 में था, क्वार्टर टू में था दोस्तों। तेरह दशमलव छः दो प्रतिशत की जंप देखी जा रही दोस्तों। यही चीज़ें मैं इन्फॉर्म करना चाहता था दोस्तों। अगर हम इनके एनपीए की चर्चा करें तो दोस्तों एनपीए की शुरुआत हम ग्रास एनपीए से करते हैं दोस्तों। परसेंटेज ऑफ ग्रास एनपीए आप देख सकते हो चार दशमलव सात सात पर दिसंबर 2020 में देखा जा रहा है। सितंबर 2020 की बात करें पाँच दशमलव दो आठ का देखा जा रहा है दोस्तों, जबकि दिसंबर 2019 में छः दशमलव नौ चार का देखा जा रहा है दोस्तों।
तो ये इसमें काफ़ी सुधार हुआ है दोस्तों। ग्रास एनपीए में मैं देख रहा हूँ क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोस्तों, और अगर ईयरली की भी तुलना करें दोस्तों तो काफ़ी सुधार देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ अगर हम नेट एनपीए का आंकड़ा देख ले दोस्तों, आपके सामने नेट एनपीए का आंकड़ा है जिसमें एक दशमलव दो तीन का आंकड़ा दिसंबर 2020 में है दोस्तों, एक दशमलव पाँच नौ का पिछले क्वार्टर क्वार्टर टू में रहा दोस्तों, जिससे काफ़ी सुधार नेट एनपीए में भी देखने को मिला है दोस्तों। अगर दिसंबर 2019 की तुलना करें दोस्तों, दो दशमलव छः नौ छः पाँच का दिसंबर 2019 में था दोस्तों। क्वार्टर थ्री 2019 में यह आंकड़ा काफ़ी ऊपर था, तो नेट एनपीए में भी काफ़ी सुधार देखा जा रहा है दोस्तों। ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लिए दोस्तों। चलिए दोस्तों हम आगे की चर्चा करते हैं। जी हाँ जी हाँ दोस्तों, कुछ और प्रमुख बिंदुओं की चर्चा करें तो आपके सामने सेल्स का आंकड़ा मैंने रख दिया दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आ, वही मैं ब्याज की कमाई की ही बात कर रहा हूँ। दस साल में दस प्रतिशत से इंक्रीजमेंट दिखाई दे रहा है दोस्तों। पाँच साल में पाँच प्रतिशत की इंक्रीजमेंट, तीन साल में पाँच प्रतिशत की इंक्रीजमेंट, ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में दो प्रतिशत की जंप दिखाई दे रही है दोस्तों। साथ ही साथ अगर हम प्रॉफिट का आंकड़ा देखें, प्रॉफिट का आंकड़ा आपके सामने है दोस्तों। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ आप जो देख रहे हो चार प्रतिशत की है दोस्तों। पाँच साल की अगर हम बात करें तो नेगेटिव ग्रोथ दिखाई दिया दोस्तों। तीन साल की अगर हम बात करें तो तीन साल का प्रॉफिट आप कंपाउंडेड देख सकते हो दोस्तों दो सौ इक्यानवे प्रतिशत दोस्तों। ये ज़रूर आपको पॉइंट नोट करना चाहिए। ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का बासठ प्रतिशत पर आता है दोस्तों। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ दोस्तों क्यों ये नंबर वन है दोस्तों पीएसयू बैंकों में, तो आप देख सकते हो दस साल का पैरामीटर तीन प्रतिशत की जंप दिखाई दे रही है दोस्तों। सी ए जी आर में पाँच प्रतिशत, पाँच ईयर्स की बात करें सोलह प्रतिशत की जंप दिखाई दे रही है दोस्तों। अगर ये तीन ईयर्स की बात करें तो छः प्रतिशत जंप दिखाई दे रही है दोस्तों। दस साल में यह तीन प्रतिशत थी दोस्तों, माफ़ कीजिएगा। एक ईयर्स में अगर हम देखें दोस्तों चौदह प्रतिशत का सी ए जी आर दिखाई देता है दोस्तों, तो काफ़ी आंकड़ा काफ़ी बेहतर है सी ए जी आर का भी दोस्तों। अगर हम बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की तो आपके सामने रिटर्न ऑन इक्विटी का पैमाना है दोस्तों। दस साल में सात प्रतिशत का return on equity R O E रहा दोस्तों। पाँच साल का पैरामीटर देखें तीन प्रतिशत रहा, दो साल का देखें तो तीन साल का देखें दोस्तों दो प्रतिशत पर रहा है दोस्तों। लास्ट ईयर की हम बात करें दोस्तों सात प्रतिशत पर देखा जा रहा है दोस्तों रिटर्न ऑन इक्विटी। चलिए दोस्तों अब ये सारे पैरामीटर्स को देखते हुए अब हम सीधे चलते हैं कंपनी के चार्ट पर। तो अब आपके सामने है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चार्ट दोस्तों। चार्ट की शुरुआत हमेशा हम 15 मिनट की कैंडल से करते हैं या 15 मिनट के टाइम फ्रेम से करते हैं दोस्तों। आपके सामने 15 मिनट का चार्ट है जिसमें आप तीन सौ रुपये की प्राइस देख रहे हो। साथ में अगर मैं वॉल्यूम की बात करूँ, काफ़ी अच्छे वॉल्यूम पंद्रह मिनट में दिखाई देते हैं दोस्तों। एम एस सी डी ए भी सपोर्ट करता हुआ, साथ में आर एस आई भी खड़ा है दोस्तों। इसके अलावा अगर हम वन आवर की कैंडल्स लगा दे दोस्तों तो आपके सामने वन आवर का चार्ट आपके सामने है दोस्तों। काफ़ी शानदार चार्ट है। अगर मैं कैंडल स्टिक की बात करूँ, काफ़ी अच्छी ट्रेंड लाइन में जा रहा है दोस्तों। अगर मैं वॉल्यूम की बात करूँ दोस्तों तो आपको खास वॉल्यूम दिखाई दे रहा है दोस्तों प्रीवियस कई सेशंस से, जिसमें आरएसआई की बात करें दोस्तों ओवर सोल्ड जोन में, ओवर बाट जोन में अब इस समय चल रहा है दोस्तों। एमएसीडीए भी निश्चित रूप से न्यूट्रल टू पॉजिटिव दिखाई दे रहा है दोस्तों। अगर हम वन डे का पैरामीटर आपके सामने रख दे दोस्तों तो वन डे का चार्ट आप देख सकते हो। सबसे पहले मैं बात करूंगा दोस्तों इसके आरएसआई की, तो अठहत्तर पर दिखाई दे रहा है दोस्तों। एमएसीडीए का अभी बेहतर पोजीशंस बना हुआ है दोस्तों। काफ़ी हायर लेवल्स में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जाता हुआ दिखाई दे रहा है दोस्तों। कैंडल स्टिक काफ़ी पॉजिटिव कैंडल स्टिक्स बनती हुई दिखाई दे रही है दोस्तों। अगर हम वॉल्यूम की बात करें, वॉल्यूम भी काफ़ी ज़बरदस्त दिखता है दोस्तों। तो इससे दिखता है कि इसमें कितनी मजबूती बनी है दोस्तों। अगर वन वीक का पैरामीटर्स आपके सामने देखते हैं दोस्तों, वन वीक का चार्ट तो और भी शानदार है दोस्तों। वॉल्यूम का आंकड़ा देखें दोस्तों, काफ़ी शानदार वॉल्यूम्स बनते हुए दिखाई दे रहे हैं दोस्तों। लगातार 200 के प्राइस से अगर हम बात करें, अभी तक वॉल्यूम ज़बरदस्त बनता हुआ, लास्ट का वॉल्यूम और भी ज़बरदस्त बनता हुआ दिखाई दे रहा है दोस्तों। आरएसआई का पैमाना देखें तो काफ़ी बेहतर आरएसआई भी दिखाई दे रही है दोस्तों। इसके अलावा हम वन मंथ की बात कर ले दोस्तों, आपके सामने वन मंथ का है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, मैं इसी पॉइंट की चर्चा कर रहा था दोस्तों। आपके सामने एक रेजिस्टेंस है दोस्तों तीन सौ सत्तर तीन सौ साठ रुपये का, जो इमीडिएट आपका टारगेट होगा दोस्तों वो 360 से 370 रुपये होगा। जी हाँ दोस्तों, आप अगर अपनी पोजीशंस रखे हो तो इस स्टॉप आपने एक स्टॉप लॉस के साथ आपको अपनी पोजीशंस रखनी चाहिए। इससे ऊपर जाने पर एक बड़ा ब्रेकआउट होगा जिसमें 400 से 430 तक के आंकड़े देखे जा सकते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, लॉन्ग टर्म या मीडियम टर्म टारगेट आपको चार सौ रुपये से चार सौ तीस रुपये तक के आंकड़े देखे जा सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मैं बात करूं दोस्तों वॉल्यूम्स की, तो मंथली का वॉल्यूम्स भी आउटस्टैंडिंग रहा है दोस्तों। मैं एम ए सी डी ए का आंकड़ा देखी, काफ़ी बेहतरीन दिखाई देता है दोस्तों। आर एस आई भी पॉजिटिव बना हुआ है दोस्तों। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अभी भी ऊपर जाने का दमखम रखता है दोस्तों। अगर मैं बात करूँ दोस्तों स्टॉप लॉस की, अगर आप स्विंग ट्रेडर हो, शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड करते हो, निश्चित रूप से आपको एक स्टॉप लॉस लगाना चाहिए दोस्तों। मैं अगर बात करूँ स्टॉप लॉस की, तो आपके सामने स्टॉप लॉस निश्चित रूप से दिखाई देता है, जो मुझे दिखाई देता है दोस्तों। अगर मैं बात करूँ स्विंग ट्रेडर्स के लिए, तो वन डे के चार्ट से आपको समझ में आएगा कि स्विंग ट्रेडिंग के लिए आपको स्टॉप लॉस मुझे लगता है तीन सौ दस रुपये का स्टॉप लॉस आपको लगाना चाहिए दोस्तों।
अगर आपकी पोजीशंस है तो आप नीचे के लेवल्स पे और ऐड, ऐड कर सकते हो दोस्तों। जब तक यह 300 से ऊपर बना हुआ है दोस्तों तो निश्चित रूप से बहुत पॉजिटिव है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लिए। 300 से नीचे जब तक नहीं आता दोस्तों आप अपनी पोजीशंस को होल्ड रखें और इसमें ज़रूर ट्रेड करते रहें, या अगर इन्वेस्टिंग भी करते हैं दोस्तों निश्चित रूप से आपको डिप्स का इंतज़ार करना चाहिए और साथ में अपनी इस गिरे हुए अपॉर्चुनिटी के साथ आपको पोजीशंस ऐड करनी चाहिए दोस्तों। तो ये थी मेरी स्विंग ट्रेडर्स के लिए, शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए राय। लॉन्ग टर्म के लिए मैंने ऑलरेडी बता दिया दोस्तों, 400 से 430 तक का टारगेट इसमें देखा जा सकता है। बहुत बड़ी तेज़ी बनेगी जब यह 370 के लेवल्स को क्रॉस कर देगा, ऑल टाइम हाई को क्रॉस कर देगा दोस्तों। तो ये थी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे मेरी राय दोस्तों। आप अपने financial advisor से ज़रूर सलाह मशवरा करें। अभी तक दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अभी तक हमारे साथ बने रहने के लिए, हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।